Hello students, welcome again इस सीरीज पार्ट टू के अंदर जो हमने एनडीए के लिए स्टार्ट की थी। फर्स्ट सीरीज के अंदर कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे क्वेश्चन किए थे कि सर क्या गर्ल्स भी एनडीए के थ्रू या Indian army में कैसे जा सकती हैं, उनके इंडक्शन के बारे में भी प्लीज़ बताइएगा। सो, इस सेकेंड पार्ट में will be discussing about how the girls, लड़कियाँ कैसे Indian army के अंदर जा सकती हैं। और एक या दो सीरीज में फिर मैं आपको एयरफोर्स और नेवी के लिए भी आगे बताएँगे। तो आज की जो सीरीज है, आज के पार्ट में I will be just discussing कि लड़कियों के पास कौन-कौन सी ऑप्शंस हैं Indian army में एज एन officer जाने की। अ, तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप प्लस टू के बाद अभी कोई ऑप्शन गर्ल्स के लिए नहीं है। They need to be graduate first, उनको ग्रेजुएशन होनी, बीए, बीएससी, बीकॉम, कोई किसी भी स्ट्रीम से उनको ग्रेजुएट होना बहुत ज़रूरी है, तो वो, अ, Indian army में एज एन officer जा सकते हैं। अब अलग-अलग पार्ट्स हैं, मैं उनको अलग-अलग हिस्से में बता रहा हूं। तो सबसे पहला पार्ट है जिस तरीके से आप Indian army के अंदर एज एन officer इंडक्ट हो सकते हैं, that is CDS. It is for, uh, boys and girls both. Graduation के बाद कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज का रिटन एग्जाम लेता है यूपीएससी, यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसको हिंदी में हम संघ लोक सेवा आयोग भी बोलते हैं। साल में दो बार एग्जाम लेता है, जैसे एनडीए के एग्जाम दो बार होते हैं, ऐसे ही सीडीएस के एग्जाम भी in a year two times होते हैं। After qualifying that examination, again you people have to go for the SSB. SSB interview clear qualify करने के बाद आपका मेडिकल बोर्ड होता है, यानी आपका मेडिकल होता है, और अगर आप वो भी क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद मेरिट लिस्ट बनती है। If you are in the merit list, फिर आपको ओटीए चेन्नई में अंडर ट्रेनिंग जाना होता है, जहाँ से आप उसके बाद आपको कमीशन दिया जाता है। पहले अभी तक जो भी कमीशन दिए जाते थे that was short service commission, but, uh, अब से अब, uh, परमानेंट कमीशन फॉर गर्ल्स भी शुरू कर दिया है इंडियन गवर्नमेंट ने। Second way, NCC direct entry. NCC direct entry बहुत ही बेटर अपॉर्चुनिटी है फॉर गर्ल्स जिन्होंने एनसीसी ली है कॉलेज में, and they have a C certificate with at least B grading, A grade हो या बी ग्रेड हो, अगर आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है और बी ग्रेडिंग में है तो आप अपनी यूनिट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं और आपको कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं देना है उसके अंदर, डायरेक्टली सिर्फ आपको एक इंटरव्यू फेस करना है और उसके बाद मेडिकल बोर्ड। ये दोनों चीज अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं और मेरिट लिस्ट में भी आपका नाम आ जाता है तो you are also eligible to become an officer in Indian army. इसके अलावा आपके पास और भी कई तरीके हैं, जैसे JAG, that is जजेस एंड एडवोकेट जनरल, जिन्होंने लॉ ग्रेजुएट किया है उनके पास भी ये ऑप्शन है, वो, अ, as a law faculty enter कर सकते हैं। उसके बाद, अ, आर्मी एजुकेशन कॉर्प में भी, अ, गर्ल्स की एंट्री है एज एन एजुकेशनिस्ट। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट में, पीएचडी है, तो आप एज अ टीचर, अ, आप एजुकेशन, अ, आर्मी एजुकेशन कॉर्प्स के अंदर जा सकते हैं। इसके अलावा आपके पास, अ, और भी कई ऑप्शंस हैं, जैसे अगर आपने एमबीबीएस किया है एज अ डॉक्टर आप, अ, आर्मी के अंदर इंडक्शन ले सकते हैं। उसके लिए एक, अ, आपका सिर्फ, अ, इंटरव्यू है, अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है वो और, अ, मेडिकल बोर्ड क्वालिफाई कर लेते हैं तो you can be a doctor in Indian army. So these are the ways for girls to be inducted in Indian army. Plus two के बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है अभी फिलहाल। Maybe government is planning for that also, क्योंकि अगर बॉयज़ के लिए है तो वो गर्ल्स के लिए भी कोशिश कर रहे हैं, बट अभी राइट now 2020-21 के अंदर अभी ऐसी ऑप्शन नहीं है। तो ये आपके पास ऑप्शंस है Indian army में जाने के लिए। In the next video series will be discussing about, uh, air force में कैसे इंडक्शंस हो सकती हैं गर्ल्स के लिए, बॉयज़ के लिए, और, uh, नेवी, इंडियन नेवी के अंदर कैसे इंडक्शंस हो सकती हैं फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स। तो हम अपनी इसी सीरीज के अंदर एनडीए के बारे में बॉयज़ के लिए बात करने वाले हैं, क्योंकि, आ, मैं ये चाह रहा हूँ कि जो ये सीरीज है it should, uh, stay on its path. उसके बावजूद भी अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरीज है please write in the comment box, अपनी क्वेरीज को ज़रूर पूछें, क्योंकि जैसे ही आप कोई भी वीडियो देखते हैं आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। Please this is my request, आप फ्रेम कीजिए उस क्वेश्चन को और वो मेरे तक ही आना है, दैट्स माय प्रॉब्लम। मैं आपका आंसर पूरी कोशिश करूंगा कि आपके हर एक क्वेश्चन का, हर एक क्वेरी का जवाब दे सकूं, बिकॉज आपको इतना कॉन्फिडेंट होना है। सबसे पहले जब कभी भी आप किसी काम को करने लग रहे हैं उस काम के बारे में आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, पूरी जानकारी होनी चाहिए। और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जानकारी हासिल करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा, आपको कमेंट करना होगा, कमेंट करेंगे तभी मेरे तक वो क्वेरीज पहुंचेंगी और मैं आपकी क्वेरीज को, अ, टैकल कर पाऊंगा, रिलेट कर पाऊंगा, बता पाऊंगा आपको कि कैसे उन चीज़ों के साथ आप डील करेंगे। तो जो भी आपके क्वेश्चंस हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके भेजिए। सो एनडीए की सीरीज़ को ही हम थोड़ा सा और आगे करते हैं।
जैसे हमने पिछली सीरीज के अंदर फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने डिस्कस किया था, साल में दो बार एग्जाम्स होते हैं, तो एग्जामिनेशन का क्या पैटर्न है पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो देयर आर टू एग्जाम्स, दो पेपर होते हैं। वो उन लोगों के लिए दो एग्जाम्स होते हैं जो या तो एयरफोर्स या इंडियन नेवी को ज्वाइन करना चाहते हैं। अगर सिर्फ आप आर्मी को ज्वाइन करना चाहते हैं तो there is only one examination and that is just your general awareness. उसी जनरल अवेयरनेस के अंदर आपका थोड़ा सा मैथमेटिक्स है, थोड़ी सी एसएसटी है, थोड़ी साइंसेज हैं, जो आपने up to class tenth study किया हुआ है। बहुत ज़्यादा हायर लेवल का नहीं जाता है वो। लेकिन अगर आप मैथमेटिक्स यानी अगर आप एयरफोर्स और नेवी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका प्लस वन और प्लस टू का mathematics should be very very strong, तभी आप उसको क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर आपका रिटन क्वालिफाई हो जाता है उसके बाद आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं, किस तरीके से आपके इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाते हैं, कहां-कहां इंटरव्यूज कंडक्ट किए जाते हैं और क्या पैटर्न रहता है, will be discussing in the next video. तो तब तक आप अपने पूरे क्वेश्चंस, जो भी आपकी क्वेरीज हैं, जो भी आपके मन में क्वेश्चंस हैं, please comment me in the comment box. Thank you very much.